So hello and welcome दोस्तों, स्वागत है आप सभी के एक और नई गेम स्थान की ब्रांड न्यू वीडियो में। सो, आज हम आपको बताने वाले हैं कि आ, अगर आपके Free Fire Max में जो कस्टम कलेक्शन पैक है वो दोबारा दोबारा डिलीट हो जाता है और आपको रोज ही डाउनलोड करना पड़ता है, तो आपको इस वीडियो के बाद वो कस्टम कलेक्शन पैक दोबारा डाउनलोड करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है दोस्तों। सिर्फ आपको वो एक ही बार डाउनलोड करना पड़ेगा और जब फ्री फायर का अपडेट आएगा तभी आपको वो दोबारा डाउनलोड करना पड़ेगा दोस्तों। सो, मैं जो इस वीडियो में स्टेप बताऊंगा उन स्टेप्स को अगर आप फॉलो करोगे तो आपको कस्टम कलेक्शन पैक रोज़ रोज़ डाउनलोड करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है दोस्तों। तो चलिए बिना किसी टाइम को वेस्ट किए हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो, यहाँ पर वीडियो को स्टार्ट करने के बाद एक बात बता दूं कि जो प्रॉब्लम आ रही है ना कस्टम कलेक्शन पैक की, वो मतलब बहुत से लोगों का वो जो कस्टम कलेक्शन पैक होता है वो रोज़ ही डिलीट हो जाता है। इसकी वजह से क्या होता है ना दोस्तों, मतलब वो उनको बहुत सारे लोग होते हैं जिनके घर में वाईफाई नहीं होता और मतलब बहुत सारे लोग होते हैं जिनके घर में वाईफाई नहीं होता और वो मतलब नेट डलवाते हैं अपने मोबाइल में। सो वो बहुत फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं क्योंकि उनको लिमिटेड नेट मिलता है और उन्हें कस्टम कलेक्शन पैक दोस्तों डाउनलोड करना पड़ता है रोज़ ही। सो क्या करना है ना दोस्तों, सबसे पहले तो आपको क्या करना है, इस वीडियो को लाइक करना है, हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है। सो चलिए बढ़ते हैं हमारे इस टॉपिक की ओर। सो सबसे पहले अगर आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहते हो सो आपको सेटिंग खोल लेनी है। सेटिंग कौन सी सेटिंग, वही सेटिंग खोल लेनी है। मैं मैं उस सेटिंग की बात नहीं कर रहा हूँ, मतलब मोबाइल की सेटिंग खोल लेनी है। मोबाइल की सेटिंग खोलने के बाद आपको यहाँ पर कनेक्शन वाले ऑप्शन पर चले जाना है। मोबाइल कनेक्शन ऐसा कुछ ऑप्शन होगा आप, आपके मोबाइल की सेटिंग में, उस पर चले जाना है। फिर आपको ए मोर कनेक्शन की सेटिंग में जाना है। मोर कनेक्शन की सेटिंग में जाने के बाद एक ऐसा ऑप्शन होगा प्राइवेट डीएनएस, उस पर आपको क्लिक कर देना है। प्राइवेट डीएनएस पर क्लिक करने के बाद आप देख ही सकते हो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आ चुके हैं। यहाँ पर से आपको प्राइवेट डीएनएस प्रोवाइडर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर जो भी मैंने लिख रखा है ना DNS dot Google dot com, वही आपको लिख देना है। उतना लिखने के बाद आपको इस सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है दोस्तों। सो इतना करने के बाद आपकी जो क्या कहते हैं बहुत से लोगों की प्रॉब्लम है वो यहीं सॉल्व हो जाएगी और कुछ चुनिंदा लोग बचते हैं उनकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है। सो आपको इस वीडियो को एंड तक देखना है। सो एंड तक देखना है, दोबारा आपको सेटिंग खोल लेनी है। सेटिंग खोलने के बाद आपको यहाँ पर जो प्राइवेट क्या कहते हैं उसको डिवाइस केयर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। डिवाइस केयर वाले ऑप्शन पर आप देख सकते हो यहाँ पर थ्री डॉट होगा ऊपर, थ्री डॉट पर क्लिक कर देना है। स्टोरेज वाले ऑप्शन पर जाना है। फिर थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद फिर आपको स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद आप देख सकते हो ऑटो डिलीट अननेसेसरी डाटा। दोस्तों यही सबरे फरसाद की जड़ है। जो 90% लोगों की जो प्रॉब्लम होती है ना वो इसी से मतलब इसी सॉल्यूशन के इर्द गिर्द घूमती है। क्या करते हैं ना दोस्तों, ये जो ऑप्शन है ना इसी से दोस्तों जो आपका मोबाइल है वो कस्टम कलेक्शन पैक डाउनलोड कर मतलब डिलीट कर देता है फ्री फायर से आ, हमेशा 11 बजे के बाद हर रात में, क्योंकि वो सम, आपका मोबाइल समझता है कि जो कस्टम कलेक्शन है ना वो एक अननेसेसरी डाटा है। सो, आपके मोबाइल में ये दोस्तों ऑप्शन ऑफ होगा, मतलब ऑन होगा, इसको आपको सिंपली ऑफ कर देना है। इतना करने के बाद दोस्तों आपकी प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगी। अगर नहीं होती है तो प्लीज़ मुझे कमेंट में बताइए, मैं आपको पर्सनली जवाब दूंगा कि आपके मोबाइल के हिसाब से कि आपकी प्रॉब्लम क्या हो सकती है दोस्तों। सो चलिए आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही था। उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो बहुत ही पसंद आई होगी और आप हमारी इस वीडियो को लाइक करेंगे, हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे और इसी तरह के कंटेंट को पाने के लिए देखते रहे गेमिंग सुल्तान। मिलते हैं आपसे एक और नई वीडियो में। Thank you इस वीडियो को देखने के लिए।